बार मरीज जब हमारे पास आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें मोतियाबिंद ऑपरेशन की जो सबसे सुरक्षित तकनीक है उस तकनीक से हमें ऑपरेशन कराना है। इसके अलावा हमें दूर और नज़दीक दोनों के लिए चश्मा लगाने की इच्छा नहीं है। ऐसी स्थिति में हम उन्हें फेमटो लेज़र ब्लेडलेस पद्धति से मोतियाबिंद ऑपरेशन की सलाह दें और मल्टीफोकल फोल्डेबल लेंस प्रत्यारोपण के बारे में उनको बताते हैं, क्योंकि जब भी हम मल्टीफोकल लेंस आंखों के अंदर लगाते हैं तो उसका एकदम सटीक सेंट्रेशन हमें चाहिए होता है। लेकिन जब हम मैनुअली जब ऑपरेशन करते हैं और जो हम आंखों का लेंस है उसके बीच में केंद्रित 5 मिलीमीटर का छिद्र बनाते हैं तो वो बिल्कुल बीच में केंद्रित छिद्र नहीं बन पाता है। मगर जब हम फेमटो लेजर पद्धति से करते हैं तो लेजर के द्वारा बिल्कुल सटीक बीच में 5 मिलीमीटर या 5.5 मिलीमीटर जितना भी बड़ा हम चाहते हैं बिल्कुल केंद्र में सेंटर्ड छिद्र बन जाता है। तो इससे सेंट्रेशन मल्टीफोकल लेंस का बहुत अच्छा होता है और मल्टीफोकल लेंस में सेंट्रेशन बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि अगर मल्टीफोकल लेंस का सेंट्रेशन सटीक नहीं है तो उसकी कार्य प्रणाली में बाधा आती है। आइए मिलते हैं मल्टीफोकल लेंस प्रत्यारोपित एक मरीज से जिनकी एक आंख में मल्टीफोकल लेंस का प्रत्यारोपण हमने कर दिया है और वो इतने खुश हैं कि वो जल्द से जल्द अपनी दूसरी आंख में फेमटो लेजर पद्धति के द्वारा मोतियाबिंद का ऑपरेशन कराकर मल्टीफोकल लेंस प्रत्यारोपण कराना चाहते हैं।
मैं राजकुमार चावला यहाँ पे मैडम के पास आया और अपनी आँखों को दिखाया तो उन्होंने कहा कि आपको मोतियाबिंद है। तो मैंने मैडम से कहा कि इस ऑपरेशन के बाद मेरे को चश्मा नहीं लगाना है। तो मैडम ने कहा कि आप मल्टीफोकल से अपना ऑपरेट कराइए, इससे आपको नज़दीक का चश्मा नहीं लगेगा और दूर का चश्मा भी नहीं लगेगा, और ये सबसे ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और इसमें आपको कहीं भी कोई किसी तरह का कोई प्रॉब्लम, कोई पेन, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। और आपको सबसे बड़ा बेनिफिट जो है, जो आप चश्मा नहीं लगाना चाहते हैं तो इसमें आपको नज़दीक का और दूर का दोनों का ही चश्मा नहीं लगेगा। तो आज मेरा ऑपरेशन हो गया है और मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ इस ऑपरेशन से। मैं अपने एक आँख के ऑपरेशन से बहुत सेटिस्फाइड हूँ। तब डॉक्टर भारती कश्यप ने मेरे से कहा कि दूसरी आँख में भी आप मल्टीफोकल ही लगाएं और तभी आपको नज़दीक का और दूर का चश्मा जो है वो बिल्कुल ही नहीं लगेगा और ये आपको कोई आगे भविष्य में परेशानी भी नहीं होगी। तो I am very satisfied with this operation, satisfied with laser cataract surgery and thanks to Bharti Kashyap madam.